नमस्कार, Haryana at 9 PM news channel में आप सभी का स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट।
तिरछी तारें होने से टकरा रहे पक्षी, हो रही पक्षियों की मौत, शिकायत के बाद भी नहीं हुआ समाधान। kharkhoda मटिंडू मार्ग पर लाल बेग पर मोहल्ले के पास एक HT line का खंबे की ऊपरी कॉइल तिरछी होने के कारण एक तार दूसरी तार से आपस में टकराने का खतरा बना हुआ है। दोनों लाइनों में आपस में गैप कम होने के कारण रोजाना यहां पर बैठने वाले पक्षी मर रहे हैं, अपनी जान गंवा रहे हैं। इस बारे में मोहल्लेवासी काले, सुरेंद्र, सुनील सहित कई लोगों ने बिजली विभाग के अधिकारियों को शिकायत भी दी, लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ। मोहल्ले वासियों का कहना है कि जैसे ही पक्षी इन तारों पर बैठते हैं तो बिजली ट्रिप हो जाती है और पक्षी को करंट लग जाता है वह पक्षी की मौत हो जाती है। इससे काफ़ी समय तक इस एरिया की बिजली भी प्रभावित रहती है, लेकिन समय रहते निगम के अधिकारी व कर्मचारी समाधान नहीं कर रहे। खंभा पहले से ही तिरछा है, जो कभी भी जानलेवा साबित हो सकता है। आइए बात करते हैं मोहल्ले वासियों से, उनका क्या कहना है।
ये मटिंडू रोड से कम से कम एक महीना हो गया सर। ये जो ऊपर आप देख रहे हो इंसुलेटर, ये बार बार यहाँ पक्षी बैठते हैं और ये बिल्कुल टच हो रहे हैं आपस में, थोड़ा बहुत स्पेस है और बैठते ही यहाँ ये पक्षी पर भिड़ जाती है आपस में और लाइन ट्रिप हो जाती है।
हर रोज के 2-3 मरते हैं।
तभी लाइट 2-3 घंटे के लिए कभी 12-1 बजे की आती है सुबह की गई। और आए दिन पक्षी, कभी कबूतर मर जाता, कभी काग, कभी मोर। हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है, वो भी कई बार घायल हो चुका है यहाँ पर। और हमने कई बार कंप्लेंट भी की है, कल भी की है मैंने जई साहब को और हमारे जो है वहाँ दफ्तर में अनिल कुमार जी, उनको भी की है, लेकिन यहाँ कोई सुनवाई नहीं कर रहा। यहाँ कोई बड़ा हादसा भी हो सकता है क्योंकि 11,000 की ये तार है और कोई खतरे का काम है सर। हम चाहते हैं ये जो इंसुलेटर है ऊपर जो आप देख सकते हो, इसको ठीक किया जाए। तो आए दिन यहाँ पक्षी घायल हो रहे हैं, घायल क्या मर रहे हैं,
इधर को दो तो कल ही आज ही मरे।
और लाइट भी बार बार ट्रिप होती है, कोई भी बड़ा हादसा हो सकता था टूटने से। ये मटिंडू रोड, वार्ड नंबर 11, लाल बेग पीर के पास।
सिसाना व kharkhoda में हुई महिलाओं के स्वास्थ्य की जांच। सिसाना व kharkhoda में ट्यूलिप अस्पताल की डायरेक्टर डॉक्टर अनुपमा सेठी अरोड़ा द्वारा दो जगह महिला रोग जांच कैंप का आयोजन किया गया, जिसमें महिलाओं के स्वास्थ्य की जांच की गई। एक कैंप kharkhoda के अमर सेठी अस्पताल में लगाया गया, जबकि दूसरा कैंप सिसाना गांव की चौपाल में लगाया गया था, जिसमें महिलाओं के रोगों की मुफ्त में जांच की गई और उन्हें मुफ्त परामर्श भी दिया गया। कैंप ट्यूलिप अस्पताल सोनीपत व अमर सेठी अस्पताल सोनीपत की डायरेक्टर डॉक्टर अनुपमा सेठी अरोड़ा द्वारा कराया गया। इस कैंप में करीब 155 महिलाओं के स्वास्थ्य की जांच डॉक्टर आशु व डॉक्टर अनुपमा सेठी अरोड़ा द्वारा की गई। जिन महिलाओं को छोटी मोटी प्रॉब्लम थी उन्हें दवाई दी गई, जबकि जिन्हें गंभीर बीमारी के लक्षण मिले उनके अल्ट्रासाउंड करके उनकी जांच की गई। गायनोलॉजिस्ट डॉक्टर अनुपमा सेठी अरोड़ा ने बताया कि महिलाओं को अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहना बेहद जरूरी है। जब भी उन्हें कोई प्रॉब्लम महसूस हो तो चिकित्सक को दिखाना अनिवार्य है, ताकि समय पर बीमारी की जांच हो सके और इलाज कराया जा सके।
उन्होंने कहा कि कई बार महिलाएं अपनी बीमारी को छिपा लेती हैं, जिसके कारण बीमारी गंभीर रूप ले लेती है और ऑपरेशन तक पहुंच जाती है। इसलिए महिलाओं को अपनी बीमारी के प्रति बिल्कुल भी छिपाना नहीं चाहिए और समय रहते उनका इलाज कराना चाहिए। उन्होंने गर्भवती महिलाओं को भी पोषण युक्त आहार लेने संबंधी उनकी डाइट चार्ट के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि 6 महीने के बच्चे के लिए केवल मां का दूध ही प्रचुर मात्रा में होता है, इसलिए शिशु को मां का दूध 6 महीने तक अवश्य पिलाना चाहिए और शिशु को बाहरी अन्य चीजें नहीं देनी चाहिए। रविवार को दिल्ली मार्ग स्थित लाला जयनारायण धर्मशाला से श्री खाटू श्याम मंदिर सिसाना तक श्याम भक्तों ने एकादशी के उपलक्ष्य में पैदल निशान यात्रा निकाली। इस निशान यात्रा में विभिन्न गांवों के सैकड़ों श्रद्धालुओं ने शामिल होकर खाटू श्याम बाबा के जयकारे लगाए। इस निशान यात्रा में महिलाओं की संख्या काफी रही। खाटू श्याम बाबा सेवक प्रदीप ने बताया कि विभिन्न क्षेत्रों से पहुंचे श्रद्धालु अपने हाथों में निशान लेकर kharkhoda से सिसाना खाटू श्याम मंदिर तक पैदल जाएंगे और अपने अपने निशानों को खाटू श्याम बाबा पर चढ़ाकर आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। सिसाना के खाटू श्याम मंदिर में सभी भक्तों व श्रद्धालुओं के लिए भंडारे की व्यवस्था की गई है, जिसमें सभी श्रद्धालु प्रसाद ग्रहण करेंगे। उन्होंने बताया कि सोमवार की रात्रि को सिसाना में श्री खाटू श्याम बाबा का जागरण किया जाएगा। इस अवसर पर पंडित सुरेंद्र, रविंद्र ठेकेदार, सोनू, संदीप व अन्य श्रद्धालु शामिल रहे।
जी, ये निशान यात्रा एकादशी के उपलक्ष्य में श्री श्याम बाबा के उसमें निकाली जा रही है और ये kharkhoda से श्री जयनारायण धर्मशाला से सिसाना धाम के लिए जाएगी। इसमें विभिन्न क्षेत्रों से श्याम प्रेमियों ने इसमें भाग लिया है। kharkhoda से, रोना से, बरोना से और मटिंडू से, सिलाना से, फरमाना से, गड्ढी से और सिसाना गांव से सभी श्याम प्रेमियों ने बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लिया है। और यहाँ से सभी श्याम प्रेमी बाबा के प्रेम में पैदल यहाँ से निशान यात्रा श्री खाटू श्याम मंदिर ब्रह्मार्थ धाम सिसाना में निशानों को चढ़ाएंगे और श्याम बाबा से अपनी मनोइच्छा पूर्ण करने के लिए बाबा से वरदान मांगेंगे। श्याम बाबा सभी भक्तों पर बड़ी कृपा करेंगे। इतने दीन दयालु हैं कि हर भगत की इच्छा पूरी करते हैं। और आगे इनका वहाँ जाने पर भंडारे का प्रोग्राम है, सभी को प्रसाद ग्रहण करना है। जय श्री श्याम।
कल सिसाना धाम में रात को जागरण भी है, कृपया करके सभी पधारें। और ये यात्रा ठाकुर जी की रसोई kharkhoda से निकलती है डेली, और सुबह शाम यहाँ प्रसाद की व्यवस्था भी निरंतर रहती है। सभी भक्तों के लिए हमेशा ठाकुर जी की रसोई में हर तरीके की व्यवस्था बनी रहती है जी।
मंडोरा गांव में 10 गांव की खेल समिति द्वारा दहिया खाप प्रधान जयपाल दहिया फूलमाला व पगड़ी पहनाकर स्वागत किया गया। इस मौके पर दहिया खाप प्रधान जयपाल दहिया ने संबोधित करते हुए कहा कि उनकी खाप द्वारा नशे के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। क्षेत्र के काफी युवा नशे की प्रवृत्ति अपनाकर अपराध का मार्ग चुन लेते हैं।
जिसका खामियाजा समाज के साथ साथ परिवार को भी उठाना पड़ रहा है। युवाओं को सही मार्ग पर लाने के लिए समाज सेवी व अन्य संस्थाओं द्वारा मार्गदर्शन करके युवाओं को शिक्षा व खेलों की तरफ आकर्षित करना होगा। विभिन्न प्रकार के नशे युवाओं को खोखला कर रहे हैं, जिसके कारण हमारे समाज को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। उन्होंने क्षेत्र के लोगों से अपील करते हुए कहा कि जो उनके द्वारा नशे के खिलाफ मुहिम चलाई गई है, वे इसमें उनका पूरा सहयोग करें। 10 गांव की खेल समिति द्वारा उन्हें आश्वासन दिया गया, इस मुहिम में पूर्ण रूप से सहयोग करेंगे। मंडोरा सरपंच मंजीत मंडोली, सरपंच प्रवीण जलालपुर, सरपंच जगदीश आरा, सरपंच जय सिंह, पूर्व सरपंच बल्लू, अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी दिलीप पहलवान, क्रिश्चियन जोगेंद्र गड्डी सिसाना, मेहर सिंह दहिया सिसाना, लीला पहलवान तुर्कपुर, धर्मदेव गढ़ीबाला, राने पहलवान नाहरा सहित अन्य गणमान्य व्यक्ति मौजूद रहे।
सबसे पहले मेरी सभी हरियाणा वासियों को नमस्कार, सभी दहिया गोत को नमस्कार। मैं यहाँ 10 गांवों की खेल कमेटी ने, जो यहाँ के इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के खिलाड़ी हैं, उन्होंने मेरे को यहाँ दहिया का प्रधान होने के नाते मेरे को यहाँ सम्मानित किया है और मैं उनका बहुत बहुत आभारी हूँ। और उन्होंने मेरे से एक आस रखी है और जो मुहिम उन्होंने चला रखी है दहिया में नशे के प्रति मैं बहुत खिलाफ हूँ नशे के, और मैंने पूरे 40 गांवों के लिए ये मुहिम चलाई है अगर भाई कोई भी बच्चा नशा नहीं करे। और इस कमेटी ने मुझे कमेटी को भी मैंने बताया है और कमेटी ने मेरे को आश्वासन दिया है कि भाई जो आपने मिशन चलाया है नशे के खिलाफ, हम उसमें आपके साथ तैयार हैं हर लिहाज से।
सरपंच गांव मंडोरा। आज हमारे गांव में चौधरी जयपाल दहिया जी का स्वागत किया गया हमारे 10 गांव की खेल कमेटी द्वारा, जिसमें गणमान्य व्यक्ति साथ रहे और श्री जयपाल जी के साथ भी गणमान्य व्यक्ति आए। और चौधरी जयपाल जी ने आश्वासन दिया है कि हम समाज के लिए अच्छा कार्य करेंगे, बच्चों को खेलों की और शिक्षा की तरफ ज़्यादा ध्यान दिलाएंगे और नशे से मुक्ति दिलाएंगे। और हमारी खेल कमेटी ने ये निर्णय लिया है कि हम जयपाल जी का कंधे से कंधा मिलाकर साथ देंगे।
फर्नीचर की दुकान से सामान चोरी। खाना कला मार्ग पर स्थित है बेस्ट बाजार शोरूम के नजदीक फर्नीचर के सामान चोरी होने का मामला प्रकाश में आया। मामले की शिकायत संचालक प्रवीण कुमार ने पुलिस को दी है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। प्रवीण ने बताया कि अपनी दुकान पर बढ़ाकर घर गया था। जब वह दुकान पर गया तो उसकी दुकान पर फर्नीचर बनाने के औजार, 2 हैंड कटर, एक ड्रिल मशीन, 2 ग्राइंडर, एक स्क्रू ड्राइवर, 2 हैमर मशीन व एक रंदा मशीन दुकान पर नहीं मिले, जिनको अब तक अपनी तौर पर तलाश करते रहे थे। हरियाणा पंचायत चुनाव में महिलाओं की होगी भागीदारी, खट्टर सरकार अपनाएगी ये फॉर्मूला।
सीएम मनोहर लाल ने कहा कि महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने की दिशा में राशन डिपो में उनके लिए कोटा आरक्षित करने के फैसले को मंजूरी दे दी गई है। महिलाओं को बैंकों से 5 लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है, जिसके लिए बैंक के श्रम शुल्क को भी निःशुल्क किया गया है। सीएम मनोहर लाल ने अपने संबोधन में कहा कि हमारी सरकार ने पंचायत चुनाव में भी महिलाओं के लिए 50% आरक्षण का कानून बनाया था, लेकिन इस पर पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने रोक लगा दी। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार पंचायत चुनाव में ओड इवन का फॉर्मूला अपनाकर महिलाओं की भागीदारी सुनिश्चित करेंगी। राजनीति में महिलाओं के लिए 33% आरक्षण की व्यवस्था की गई है। चाटे पर चाटे, आनंद विहार थाने में घुसकर पुलिस वाले को बुरी तरह पीटा, वीडियो वायरल। देश की राजधानी दिल्ली से एक हैरानी भरा वीडियो सामने आया है, जिसमें कुछ युवक थाने में घुसकर पुलिस वाले को बुरी तरह से पीट रहे हैं। वीडियो दिल्ली के आनंद विहार थाने के अंदर का है। वीडियो में कुछ लोग पुलिस वाले को पीटते दिख रहे हैं, वहीं कुछ हाथ में मोबाइल लेकर घटना को रिकॉर्ड कर रहे हैं। पुलिस वाला माफी मांग रहा है, लेकिन आरोपी उसे लगातार पीटे जा रहे हैं। वीडियो में जिस पुलिस वाले की पिटाई होती दिख रही है, उसका नाम प्रकाश बताया जा रहा है। वह आनंद विहार पुलिस थाने में कांस्टेबल है। घटना 3 अगस्त की बताई जा रही है। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद डीएसपी का कहना है कि आरोपियों के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है। पुलिसकर्मी की पिटाई का वायरल वीडियो। इस तरह का मामला 12 मई को यूपी में ग्रेटर नोएडा में सामने आया था। जानकारी के मुताबिक आईटीबीपी में सब इंस्पेक्टर पंकज चौधरी का एक कारोबारी के साथ गाड़ी हटाने के लिए विवाद हो गया था। पंकज ने अपने साथियों के साथ मिलकर उस व्यापारी के साथ मारपीट की। पीड़ित अपने बचाव के लिए पुलिस चौकी की तरफ दौड़ा, जिसके बाद आरोपी ने चौकी परिसर में घुसकर व्यापारी के साथ मारपीट की और धारदार हथियार से हमला कर दिया। इस घटना में पीड़िता के सिर पर गंभीर चोट लग गई। पीड़ित की तहरीर पर पुलिस ने केस दर्ज कर मुख्य आरोपी को गिरफ्तार किया।
शिक्षा एवं खेलों में अग्रणी संस्थान प्रताप स्कूल kharkhoda, अपने बच्चे की उज्जवल भविष्य के लिए बच्चों को स्कूल भेजें। ट्यूलिप हॉस्पिटल सोनीपत, एनसीआर का विश्वसनीय एवं हार्ट अटैक ओटी से युक्त हॉस्पिटल आपकी सेवा में 24 घंटे उपलब्ध हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अनुराग अरोड़ा व डॉक्टर अनुपमा सेठी अरोड़ा द्वारा संचालित ट्यूलिप हॉस्पिटल, विवेकानंद चौक, सोनीपत।
मेरे कार्यकाल में गांव वालों का बड़ा ही अच्छा सहयोग रहा। उस सहयोग के लिए मैं गांव वालों का बड़ा आभारी हूँ। हमारी पंचायत ने गुड़गांव वाली नहर में कनेक्शन कराया है।
लगातार खबरों से बने रहने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।